Hello guys, good morning to all. My name is Shivam Tyagi. Welcome to Study Funda. So here's the complete newspaper analysis of the 1 September 2020. Almost हमें टू मंथ्स कंप्लीट हो गए हैं न्यूज़पेपर फॉलो करते हुए। तो आज की पहली न्यूज़ शुरू करते हैं। हाँ तो ये अभी आप दोबारा ये चाइना ने शुरू कर दिया एग्रेशन दिखाना लद्दाख में, तो ये मानेंगे नहीं चिन चिन चू, तो अब इनका कुछ कर नहीं सकते हैं, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें जानना पड़ेगा पैंगोंग लेक के बारे में। <clears throat> तो आप बस इसमें ये ध्यान रखिएगा कि पैंगोंग लेक जो है और एक तोसो मोरोरी, ये तोसो मोरोरी मैंने दोनों इस मैप में दिखा दी हैं, ये दोनों जो हैं ये सॉल्ट वाटर लेक है। क्वेश्चन बस यही पूछा जाएगा, ये तो आपको सबको पता है कि लद्दाख वाले रीजन में, लेकिन कैसी लेक है, सॉल्ट वाटर लेक है। और Wular lake, Wular lake and Dal lake, ये भी जम्मू कश्मीर वाले रीजन में, ये दोनों फ्रेश वाटर लेक हैं। तो ये जो त्सो मोरीरी और पैंगोंग सो, ये दोनों सॉल्ट वाटर लेक हैं, बस आपको ये याद रखना है। दूसरा, पैंगोंग सो किस नदी से निकलती है, तो कोई पूछ ले निकलती है तो श्योक नदी, श्योक एंड नुब्रा दो नदी हैं, तो ये श्योक नदी से निकलती है अगर कोई पूछ लेता है। तो बस इसमें दो ही चीज़, ये तीन चीज़ याद रखनी है और इससे कुछ नहीं पूछा जाएगा। So the next news is, हाँ <clears throat> अब जीडीपी जो है वो फॉल हो गई है 23.9% इन फर्स्ट क्वार्टर। तो हमें जानना पड़ेगा जीडीपी है क्या चीज़। तो जीडीपी होती है value of all final goods and services. पहली बात तो ये फाइनल वर्ड पर ध्यान रखिए और ऑल गुड्स एंड सर्विसेज, तो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज जो भी प्रोड्यूस होते हैं within the boundary of a country during one year. Within the boundary मतलब क्या होता है, डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर। विद इन द बाउंड्री का मतलब क्या है, डोमेस्टिक टेरिटरी। तो कोई भी total final goods and services जो भी अपनी डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर बनते हैं एक साल में, उसको हम बोलते हैं जीडीपी। एक साल के लिए इतना होता है तो अपने जाना नहीं है। तो डोमेस्टिक टेरिटरी में क्या क्या आ सकता है, एक तो जो घर में बन रहा है, पूरे इंडिया में बन रहा है वो सब, फिर और क्या आता है, एक तो होता है लैंड और सी बाउंड्री। क्या क्या आता है, चार चीज आती हैं जो याद रखिएगा, कभी कभी यही पूछ लेता है कि व्हाट इज डोमेस्टिक टेरिटरी, कहां तक, 12 नॉटिकल माइल तक। जो हमारी लैंड की और सी की बाउंड्री है 12 नॉटिकल माइल, वो हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में आता है। दूसरा, जो हमारे रेजिडेंट्स हैं जो यहाँ इंडिया में रहते हैं और जो प्लेन उड़ाते हैं, एरोप्लेन उड़ाते हैं, किसी फॉरेन कंट्री में उड़ा के ले जा रहे हैं, तो वो भी डोमेस्टिक टेरिटरी में आएगा। तीसरा, oil platform, oil platform, oil की रिग हो, कहीं कहीं नेचुरल गैस की रिग हो, नेचुरल गैस की रिग हो, जो रेसिडेंट्स ऑफ इंडियन चला रहे हैं, जो इंडियन रेसिडेंट्स चला रहे हैं, तो वो भी डोमेस्टिक टेरिटरी में आएगा। चौथा, हमारी कहीं एम्बेसी होती है, आपको पता है फॉरेन एम्बेसी होती है इंडिया की सारी कंट्रीज में, या कॉन्सुलेट्स जिसे बोलते हैं हम, कॉन्सुलेट्स भी बोल देते हैं, तो ये भी हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में आ जाएगा। तो ये चार चीज भी जो है जो डोमेस्टिक टेरिटरी में आती है। तो रेसिडेंट्स भले वो प्लेन चला रहा हो, भले वो शिप चला रहा हो, शिप भी बाहर जाती है, तो ये चारों चीजें हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में आती हैं। जो भी पैसा कमाएंगे वो सब जीडीपी में काउंट होगा। तो ये चार चीज आप विशेषकर ध्यान रखिएगा, ये आपको कहीं नहीं मिलेगी, आप किसी भी सोर्स में चले जाइए, ऑनलाइन कोई भी आपको नहीं पढ़ाएगा। लेकिन मुझे पता है यूपीएससी कहाँ हिट करेगा, तो ऐसी क्वेश्चन वो हिट करता है। अब आपसे ये नहीं पूछेगा कि जीडीपी की डेफिनेशन क्या है, आपसे ये पूछेगा जीडीपी में जो डोमेस्टिक टेरिटरी है उसमें से क्या-क्या होता है या क्या नहीं होता है। तो ये चार चीज होती हैं, विशेषकर इन चार का ध्यान रखिएगा। So the next news is, सुप्रीम कोर्ट इम्पोज, आपको पता है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट प्रशांत भूषण जी पे लगा हुआ था, आपको पता ही है, करीबन एक महीने से यही फॉलो कर रहे थे, तो उन पर एक रुपये का फाइन लगा है। <laughs> एक रुपये का फाइन लगा। एक रुपये का फाइन आप लोग सोच रहे होंगे एक रुपये का फाइन तो कुछ नहीं है, कोई भी दे सकता है, लेकिन ये दिखाने के लिए कि आपने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करा था, उनको गलती फील कराने के लिए। तो अगर ये एक रुपये जमा नहीं करते हैं तीन महीने तक तो इनको तीन साल तक की सजा भी हो सकती है, तीन महीने की सजा हो सकती है और छः, छः साल, तीन साल के लिए इनको बैन कर सकते हैं कि ये कुछ जो ये लॉयर हैं तो कुछ केस वेस नहीं लड़ सकते हैं। तो ये बोले हैं कि हम एक रुपया जमा कर देंगे, तो बस इतना ही ध्यान रखना है। हमें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किस आर्टिकल में, आर्टिकल जो है 129 ऑफ सुप्रीम कोर्ट का है और 215 जो है वो हाई कोर्ट का है। इन दोनों आर्टिकल में लिखा है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के बारे में, सुप्रीम कोर्ट भी कंटेम्प्ट ऑफ कर सकता है, हाई कोर्ट भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर सकता है। इसमें क्यों लगा था इन पर contempt of court? For criminal contempt by scandalising the court. तो कोई पूछ ले स्कैंडलाइजिंग द कोर्ट ये कैसा कंटेम्प्ट है, सिविल कंटेम्प्ट है या क्रिमिनल कंटेम्प्ट है? मैं पहले आपको ये सब चीज पढ़ा चुका हूँ, सिविल कंटेम्प्ट क्या होता है, क्रिमिनल कंटेम्प्ट क्या होता है। तो स्कैंडलाइजिंग द कोर्ट जो है वो क्रिमिनल कंटेम्प्ट आएगा, याद रखिएगा। स्कैंडलाइजिंग ऑफ कोर्ट जो क्या है वो क्रिमिनल कंटेम्प्ट। बस इतना इसमें ध्यान रखना है और कुछ इसमें ध्यान नहीं रखना है। अच्छा, एक रुपये वाली चीज से हमको ध्यान आया, पार्लियामेंट में भी एक रुपये में हम चले जाते हैं। कभी आपको ध्यान है जो हम मोशंस लाते हैं, डिफरेंट टाइप के मोशंस, कट मोशंस, ये वाले जो मोशंस है उसमें एक मोशन ऐसा है जिसमें हम जो टोटल डिमांड होती है उसको एक रुपये में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये आपको ध्यान होगा, ये पार्लियामेंट वाले चैप्टर में जो मोशंस है उसमें जाके पढ़िएगा। नहीं पता हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं सारे मोशंस आपको पढ़ा दूंगा। बहुत अच्छा टॉपिक है, डायरेक्ट एग्जाम में टारगेट होता है। So the next news is, अब ये बहुत दुखद सूचना है, तो हमारे ex president Pranab Mukherjee passes away, तो रेस्ट इन पीस इनको, ये तो बहुत ही दुखद सूचना है। तो ये हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रह चुके हैं, तो इनसे इस बार क्वेश्चन बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। ऑनरेबल प्रेसिडेंट है हमारे, तो इनके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। ये सबसे पहली बात, हमारे थर्टीन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे, ये मेंबर ऑफ लोकसभा भी थे, कभी मेंबर ऑफ राज्यसभा भी चुने गए थे, डिफेंस मिनिस्टर भी थे, फाइनेंस मिनिस्टर भी थे, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर भी रह चुके हैं। तो सब कुछ मैक्सिमम देखिए एक आदमी अपने जीवन काल में कितना कुछ करके जाता है, तो वही है कि जो करके जाता है उसी को लोग याद रखते हैं। तो ये बहुत अच्छे थे, तो इनके हमें ध्यान रखना पड़ेगा इनको अवार्ड कौन कौन से मिले, तो Padma Vibhushan in Bangladesh liberation war, grand cross of the Ivory Coast, और इनको भारत रत्न भी मिला हुआ है। इधर लिखा नहीं है लेकिन भारत रत्न भी मिला है। तो आप याद रखेंगे, इनकी बुक्स याद रखेंगे, beyond survival emerging dimension of Indian economy, challenges before the nations. तो इनकी थोड़ी सी बुक है, ये हमने टेलीग्राम पे भी कुछ अच्छी चीज़ें पोस्ट कर दी थी और इंस्टा पे भी मैं डाल दूंगा, तो जो लोग कहीं पे भी फॉलो करते हैं भले टेलीग्राम पे, लेकिन इंस्टा पे आजकल क्योंकि ज़्यादा लोग एक्टिव भी हैं तो मैं इंस्टा पे भी डालता रहता हूँ, तो please follow us. So next news is, हाँ ये मैं देखिए बोल रहा था कि अब इंस्टा पे भी मैक्सिमम चीज़ें डाली जाती है क्योंकि इस पर डालना बड़ा आसान सा रहता है और बना भी सकते हैं। चलिए कोई बात नहीं, मैं दोनों जगह डालूंगा, आप हमें फॉलो कर सकते हैं स्टडी फंडा, और ये मेरे को फॉलो कर सकते हैं Shivam underscore Tyagi underscore S T, जिनको भी कोई जानने का शौक है तो please message me, I will reply as soon as possible. <clears throat> So next news is, ED arrest Tahir Hasan for money laundering. अब ईडी ने अरेस्ट कर लिया ताहिर हसन को फॉर मनी लॉन्ड्रिंग। तो मनी लॉन्ड्रिंग एक ही, आपको पता है दो ही एक्ट है। <laughs> अगर अब तो इतनी बार मैंने ये न्यूज़ बता दी, अब तो आपको याद हो गया होगा। इलेक्टोरेट डायरेक्टर किसके अंदर आती है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आती है। ये कब बनी थी? 1956 में बनी थी। इसके दो कॉन्स्टिट्यू दो कौन से लॉ पे काम करती है? तो F C foreign exchange management act, FEMA जिसे बोलते हैं, 1999 का है, और prevention of money laundering act 2002। बस ये दो ही केसेस पे काम करती है। जितने भी इकोनॉमिक ऑफेंस से रिलेटेड केस हैं वो सारे ईडी देखती है, नाम इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है। तो बस ये ध्यान रखिएगा, ये यहाँ पे लिखा है पीएमएल एक्ट के बारे में, इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में। तो बस इतना ही याद रखिएगा कौन कौन से एक्ट देखती है, किस मिनिस्ट्री में आती है, और इससे और कुछ क्वेश्चन बन ही नहीं सकता है। So the next news is, हाँ ये अभी एक आर्टिकल आया था, आर्टिकल कह रहा हूँ, क्लिपिंग आई थी न्यूज़पेपर में एड की फॉर्म में। तो जम्मू और कश्मीर अब क्या कर रहे हैं, जो डिस्प्लेस्ड पर्सन है उनको वहाँ वापस बुलाने की कोशिश चल रही है। देखिए यहाँ लिखा है displaced person whose parents grandparents were owning or possessing immovable property. किसी के भी पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स जहाँ जिनकी प्रॉपर्टी जम्मू कश्मीर में हो लेकिन वो माइग्रेट कर दिए गए हो, माइग्रेट भली फोर्स्ड माइग्रेशन हो, फोर्स डिस्प्लेसमेंट बोल सकते हैं, फोर्स्ड माइग्रेशन हो, या अपनी मर्जी से गए हो, तो वो अब चाहें तो वहाँ जा सकते हैं। तो उनके लिए फॉर्म वॉर्म की सुविधा, आपको पता है कश्मीरी पंडित वाले इशू के चक्कर में कितने लोग माइग्रेट कर दिए थे, उनका फोर्स माइग्रेशन हुआ था, उनकी जमीन जायदाद मतलब कब से वो वहाँ रह के आ रहे हैं। तो अब ये इसके लिए शायद मेरे को लग रहा है उनको वापस बुलाने के लिए गुहार चल रही है। तो अब ये आप याद, याद क्या करेंगे, तो मैंने बस आपको बता दिया था, <laughs> दिमाग में रखिए बस ये चीज़ें। तो सो द नेक्स्ट न्यूज़, हाँ ये एक एडिटोरियल में एक चीज आई थी, तो इसमें आया था एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स के बारे में। तो हमें पता होना चाहिए एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स क्यों पता होना चाहिए, एक तो डायरेक्ट पेपर वन का क्वेश्चन है, और दूसरा आप पेपर टू एसए में भी इसको यूज कर सकते हैं। एसए में भी किस कोई भी एनवायरमेंट से रिलेटेड कोई भी कोई भी एसए आ जाए एनवायरमेंट से रिलेटेड, आप उसमें एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स डाल दीजिए, आपके दो नंबर कहीं नहीं गए, दो नंबर आप एक्स्ट्रा पा जाएंगे। तो याद रखिएगा एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में इंडिया की 2020 की रैंक जो है वो 168 है, 2020 की रैंक है। और 2018 की रैंक कितनी थी, तो 2018 की रैंक थी 177। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें 168 याद रखनी है। निकालता कौन है, तो Yale university plus Columbia university, ये तो दो यूनिवर्सिटी हैं। फिर W E F world economic forum plus European commission, तो ये चार लोग हैं। येल यूनिवर्सिटी और कोलंबिया यूनिवर्सिटी, ये तो दो यूनिवर्सिटी का नाम है। फिर W E F world economic forum और यूरोपियन कमीशन, ये चारों मिलके निकालते हैं एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स। तो अगर पेपर वन में क्वेश्चन आएगा तो ये पूछा जाएगा कौन निकालता है। पेपर टू में तो आप यूज करेंगे कि एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में इंडिया की रैंक इंप्रूव हो गई है फ्रॉम 177 टू 168, तो आपको एक्स्ट्रा नंबर मिल जाएंगे। तो मैं खुद एडिटोरियल रीड करता हूँ, आप बहुत लोग मेरे को बोलते हैं सर आप एडिटोरियल बताइए, ये बताइए, वो बताइए। अरे मैं आपको बता दूं एडिटोरियल मेरे को कुछ नहीं जा रहा है, लेकिन आपके इंपॉर्टेंट ही नहीं है।
मैं ऐसे में आपको काम नहीं आएंगे वो सब एडिटोरियल। जो एडिटोरियल है वो क्या होता है कि एक टॉपिक भी नहीं होता एडिटोरियल में, कोई एक वर्ड होता है, उस पूरे वर्ड पे वो पूरा एडिटोरियल लिखा होता है। तो आपको इतना डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है, आप फालतू में अपना कोर्स क्यों बढ़ाना चाह रहे हैं। तो जो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल होगा वो तो मैं वैसे ही कवर करता हूँ, या एडिटोरियल के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आ सकती है वो कवर करता ही हूँ। तो आप परेशान क्यों होते हैं कि एडिटोरियल सर कवर क्यों नहीं कर रहे हैं? तो अगर कोई अच्छा एडिटोरियल होगा तो मैं खुद से कवर कर लूंगा, आपको कोई टेंशन नहीं है उसमें। So the next news is, हाँ, रेरा रानी तो चोला एरा इज इंस्क्रिप्शन। तो अभी चोला एरा का कुछ इंस्क्रिप्शन मिला है, तो बस आप याद रखेंगे शॉर्ट शॉर्ट कि कहाँ मिला है, आंध्र प्रदेश में मिला, कड़प्पा डिस्ट्रिक्ट में। किस, किस मटेरियल का बना हुआ है, तो डोलोमाइट स्लैब मिला है, डोलोमाइट का बना हुआ है, आपको बस याद रखना डोलोमाइट का बना हुआ है, आंध्र प्रदेश में मिला है चोला से। तो इसको बनाया कितना था चोला डायनेस्टी को, विजय याला करके, हाँ विजय या या याला करके कोई है <laughs> सॉरी मेरे को नाम ऐसे ही है, विजय या याला करके ही है। तो यही इन्होंने बनाया था चोला डायनेस्टी को। बस इसमें यही याद रखना, और इससे मेरे को नहीं लगता कुछ और पूछा जा सकता है। सो नेक्स्ट न्यूज़ इज, हाँ, India China must reach equilibrium. अब इंडिया चाइना को, ये हमारे जयशंकर साहब हैं, ये हमारे एक्सटर्नल मिनिस्टर हैं, तो ये बोल रहे हैं इंडिया चाइना को इक्विलिब्रियम मेंटेन करना चाहिए। तो इसमें एक चीज का जिक्र हुआ था quad, quadrilateral when India and US defence foreign minister meet for two plus two dialogue. तो टू प्लस टू डायलॉग जो है वो हमारा इंडिया और यूएस के बीच की चीज है। पहले तो आप ये रख लीजिए, इंडिया और यूएस के बीच में टू प्लस टू डायलॉग होता है, तो फॉरेन मिनिस्टर मिलते हैं एक दूसरे से। तो इतना नहीं आना। इसमें एक ग्रुप का नाम हुआ क्वाड्रिलेटरल ग्रुप। तो बहुत बार कंफ्यूजन किसमें होता है, एक तो क्वाड्रिलेटरल ग्रुप है, क्वाड्रिलेटरल ग्रुप क्यू जी, और एक है क्वाड्रिलेटरल कोऑर्डिनेशन ग्रुप क्यूसीजी। तो ये दोनों ग्रुप अलग-अलग है, लेकिन एग्जाम में बहुत बच्चे बस क्वाड पढ़ लेते हैं और गलत आंसर टिक कर देंगे। तो याद रखिएगा क्वाड्रिलेटरल ग्रुप जो है वो इन चार नेशन का है, यूएस, जापान, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया। किस किस का है? यूएस, जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, इन चार लोगों का कोऑर्डिनेशन ग्रुप है। और कोऑर्डिनेशन कंट्रोल ग्रुप जो है, कोऑर्डिनेशन ग्रुप जो है, कोऑर्डिनेशन, क्वाड्रिलेटरल कोऑर्डिनेशन ग्रुप जो है वो इन चार कंट्री का है, ये इसलिए ताकि पीस ला सकें अफगानिस्तान वाले क्षेत्र में। तो इसमें आता है यूएस आता है, इसमें पाकिस्तान आता है, इसमें चाइना आता है और इसमें अफगानिस्तान आता है। तो बस ये याद रखिएगा क्वाड्रिलेटरल कोऑर्डिनेशन ग्रुप में चार कंट्रीज ये हैं ताकि पीस ला सके हम अफगानिस्तान वाले रीजन में, इसलिए बनाया गया था। और क्वाड्रिलेटरल ग्रुप तो इंडिया ये नेट सर्विस प्रोवाइडर बन सके in the Pacific Ocean, Pacific Ocean में अच्छे से सब कुछ सिक्योरिटी मेंटेन रखें, इसलिए बनाया जा रहा है। तो क्वाड्रिलेटरल ग्रुप ये है, क्वाड्रिलेटरल कोऑर्डिनेशन ग्रुप ये है। तो यहाँ जो जयशंकर बात जी जो कर रहे हैं वो क्वाड्रिलेटरल ग्रुप की बात कर रहे हैं, इसकी बात कर रहे हैं, इसकी बात नहीं करना है। लेकिन ये एग्जाम में कंफ्यूज हो सकते हैं बच्चे, इसलिए मैंने यहाँ डिटेल में आपको बता दिया। तो याद रखिएगा, देखिए ये सब चीज़ ऐसा नहीं है कि मैं एक दिन में सीख गया हूँ, मैं भी, अ, टेस्ट पेपर देता हूँ, उससे मेरे को, अ, अगर कोई भी आप चाहते हैं अपना अपने इंप्रूवमेंट करना तो एक सिंपल लॉजिक है, as much as you give test, जितने ज़्यादा टेस्ट देंगे उतना ज़्यादा आपको नॉलेज गेन होगी। सब पेपर टू के लिए एक ही चीज़ है जो मैं आपको हर कोई मेरे से पूछता भी है, तो practice and practice and practice.
<laughs> रीड लेस राइट मोर, मेरा मानना तो यह है, लोग बोलते हैं कि ज्यादा पढ़ो लिखो कम, नहीं, मेरे अकॉर्डिंग क्या है कि आप पढ़ो कम लिखो ज्यादा। लिखने से आपका जो लिखने की एक फॉर्म होती है वो आप मेंटेन कर सकते हैं, तो पढ़िए कम लिखिए ज्यादा। So the next news is RBI moves to ease liquidity further. तो आरबीआई कह रही है अभी लिक्विडिटी हम फर्दर मेंटेन करेंगे। तो इसमें एक वर्ड हुआ था ओपन मार्केट ऑपरेशंस। तो ओपन मार्केट ऑपरेशंस क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। देखिए आप समझ लीजिए कि अगर महँगाई हो जाती है तो आरबीआई कैसे, अ, महँगाई को कम करती है, और अगर सस्ता हो जाता है कैसा सस्ते को हटा सकती है। सस्ते को बोलते हैं रिसेशन, महँगाई को बोलते हैं इन्फ्लेशन। इतना तो आप सबको पता है। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ डायरेक्ट ओपन मार्केट ऑपरेशंस अगर पूछ लेता है क्या होता है, तो कंट्रोल ऑफ मनी सप्लाई, अगर कोई शॉर्ट में आएगा तो आप याद रखेंगे control of money supply by RBI या कंट्रोल ऑफ इन्फ्लेशन और recession by RBI. Open market operation ये होता है कि आरबीआई जो है वो इन्फ्लेशन और रिसेशन को कंट्रोल कर सकती है इसके थ्रू, तो ओपन मार्केट ऑपरेशन। अब देखिए इन्फ्लेशन को कैसे कंट्रोल करेगी वो समझ लीजिए। तो ये हमारी सेंट्रल बैंक कौन सी है, तो आरबीआई हमारी सेंट्रल बैंक है। अगर बाजार में इन्फ्लेशन है मतलब महँगाई है, तो महँगाई क्यों है, क्योंकि मार्केट में बहुत ज्यादा पैसा है। तो मार्केट से आरबीआई क्या करेगी, पैसे को खींचेगी। तो पैसे को खींचने के लिए क्या है कि आरबीआई अपने जो बॉन्ड्स है, जो गवर्नमेंट बॉन्ड्स है, उनको बैंक को सेल कर देगी। तो देखिए आरबीआई ने गवर्नमेंट बॉन्ड को सेल कर दिया, बॉन्ड अगर बैंक लेगी तो बैंक को आरबीआई को पैसा देना पड़ेगा, तो बैंक को बॉन्ड दिए और बैंक ने आरबीआई को पैसा दे दिया। अब अगर आर-, बैंक्स ने आरबीआई को पैसा दे दिया तो बैंक्स के पास पैसा कहां से आया, तो बैंक्स ने क्या करा कि जो वो लोन्स देती थी, बंदों को जो लोन्स देती थी, उसने लोन्स देना कर दिया कम, तो बैंक के पास पैसा आ गया, तो वो बैंक उसने वो पैसा उसने आरबीआई को दे दिया। तो इससे क्या होगा कि मार्केट में जो है वो पैसा जो है वो कम हो जाएगा, क्योंकि बैंक लोन नहीं देंगी तो मार्केट में नया पैसा जाएगा ही नहीं, जितना पैसा वो भी बैंक अपने पास खींच लेगी। तो इससे क्या होगा, इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगी। रिसेशन क्या होता है, मार्केट में पैसा बिल्कुल नहीं है, रिसेशन महँगाई बिल्कुल नहीं है। अब मार्केट में पैसा डालना है तो इसका सिंपल लॉजिक है कि आप क्या करेंगे, बैंक से जो गवर्नमेंट बॉन्ड है वो सरकार खरीद, आरबीआई खरीद लेगी और उनको पैसा दे देगी। अब उनको पैसा दे दिया, बैंक के पास बहुत सारा पैसा हो गया, तो बैंक क्या करेगी, अपने चीप कर देगी रेट्स ऑफ लोन, लोन के रेट्स जो है वो चीप कर देगी। देखिए बंद हो गया पेन, ये तो भाई हो के ही रहेगा एक लेक्चर, <laughs> गुस्सा आती है बहुत ज्यादा। तो चीप रेट कर दिए। अब चीप रेट से क्या हुआ कि लोन जो है वो बहुत सस्ता हो गया, तो लोन सस्ता हुआ तो बहुत लोग लोन लेने पहुंच गए, तो बहुत लोग लोन लेंगे तो मार्केट में बहुत ज्यादा पैसा आ जाएगा, इंडिविजुअल कंपनी सब लोन उठाती, तो वही यहाँ लिखा हुआ है लो इंटरेस्ट रेट हो जाएगा तो हाई मनी सप्लाई हो जाएगा, और इसमें क्या होगा, हाई इंटरेस्ट रेट हो जाएगा तो लो मनी सप्लाई हो जाएगा। तो बस ये याद रखेंगे कंट्रोल और इन्फ्लेशन रिसेशन कैसे कंट्रोल किया जाता है। मैंने हिंदी में समझा दिया, जिसको ना समझ में आया वो मेरे को बोल सकता है कमेंट सेक्शन में, फिर से समझा दूंगा। So next news is हाँ, अब ये कल की जो मैंने आपसे पूछा था 1999 में हुआ था लाहौर डिक्लेरेशन। अभी मैं इस जो बनाई है पिक, ये डायरेक्ट क्रोनोलॉजी में भी आ सकती है और डायरेक्ट पर्टिकुलर भी टारगेट हो सकता है। ये चार ही हुए हैं मेजरली जो या आते हैं क्वेश्चंस, तो मैंने एक ही जगह लिख दिए हैं चारों। तो प्लीज़ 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 रिमेंबर, मैं बहुत मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए। आपको लगता है बस 15 मिनट की वीडियो, ऐसा नहीं है, बहुत टाइम लगता है। तो देखिए अभी जो 1999 की बात चल रही है, लाहौर डिक्लेरेशन हुआ था, इस ये हुआ था अटल बिहारी वाजपेयी के बीच में और वहां के नवाज शरीफ, इंडिया पाकिस्तान के बीच में। इसमें ये हुआ था कि हम जितने भी न्यूक्लियर आर्म्स है उनका पीसफुल यूज करेंगे और किसी को भी डराएंगे नहीं और आगे ज्यादा बनाएंगे नहीं। तो ऐसे बस बात ही बात हुई है, ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। अ, मैं सो-, पाकिस्तान में नहीं मान रहा और इंडिया तो बिल्कुल अब करना ही नहीं चाहिए इंडिया को तो, क्योंकि आपको पता है हमारे पड़ोसी मुल्क ऐसे हैं, पाकिस्तान भी और अब तो चाइना भी, तो इंडिया को तो और डिटरेंस क्रिएट करने के लिए बनाना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग तो। देखिए जो भी न्यूक्लियर बना रहे हैं वो ऐसा नहीं है कि वैसे भी इंडिया जो नो फर्स्ट यूज पॉलिसी है कि हम किसी पे पहले यूज नहीं करेंगे, जब हम पे अटैक हो जाएगा तब हम यूज करेंगे। और हमने ये भी बोला गया है कि जिसके पास न्यूक्लियर आर्म नहीं है हम उस पर कभी भी न्यूक्लियर आर्म से अटैक नहीं करेंगे। तो India is a peaceful country, लेकिन पाकिस्तान और चाइना पे डिटरेंस क्रिएट करने के लिए उनको दबाव बना रहे, इसलिए इंडिया को न्यूक्लियर सप्लाई बनानी चाहिए, न्यूक्लियर ये बॉम्ब वॉम्ब बनाए रखने चाहिए। बस मेरा तो यही मानना है, अटैक नहीं होगा। तो बस ये याद रखना, 1999 के बीच में लाहौर डिक्लेरेशन हुआ था। सबसे पहले हुआ था कराची एग्रीमेंट जो 1949 में हुआ था। 1947 में आपको पता है इंडिया पाकिस्तान की वॉर हुई थी, उसके बाद हुआ था ताकि सीज फायर मेंटेन कर सकें इन लाइन ऑफ कश्मीर, कश्मीर में सीज फायर मेंटेन कर सकें, इसलिए कराची एग्रीमेंट हुआ था। फिर दिल्ली पैक्ट हुआ था, दिल्ली पैक्ट हुआ था, इसको हम बोलते हैं नेहरू लियाकत पैक्ट कभी कभी। तो नेहरू लियाकत पैक्ट एक तो बिफोर इंडिपेंडेंस हुआ, वो नहीं है ये आफ्टर वाला। इसमें क्या हुआ था कि इसमें जवाहरलाल नेहरू और जो वहाँ के लियाकत थे उन्होंने बोला था कि हम माइनॉरिटी के राइट सेव करेंगे, जो लोग, अ, माइनॉरिटीज हैं, भले इंडिया में माइनॉरिटीज हो भले पाकिस्तान में माइनॉरिटीज हो, पाकिस्तान में माइनॉरिटी हिंदूज हैं, इंडिया में माइनॉरिटीज मुस्लिम, मुस्लिम्स हैं, तो उनके हम राइट्स को मेंटेन करेंगे। तो ये किसमें बोला गया, दिल्ली पैक्ट में बोला गया। फिर शिमला एग्रीमेंट, इसमें ये बोला गया ये जो हमारा कश्मीर वाला मैटर है, ये बहुत लोग बोलते हैं ना कि बीच में कूद जाते हैं कि हम कश्मीर में रिजॉल्व करा देंगे, आपकी सुलह कर, सुलह करवा देंगे, तो ये यही एग्रीमेंट के तहत कोई हमारी सुलह नहीं करा सकता। हम इंडिया पाकिस्तान खुद से एक दूसरे से बात करेंगे, हमें किसी तीसरे पार्टी की जरूरत नहीं है कि बहुत बार अमेरिका यूएस बोलता है कि हम सुलह करा देते हैं, बहुत बार चाइना भी बोलता है कि हम करा देते हैं, तो आप लोग कौन है? जब इंडिया पाकिस्तान आपस में अपना मैटर देख लेंगे, ये बाहर के तीसरे बंदे क्यों आ रहे हैं? तो ये इसी में लिखा गया है शिमला एग्रीमेंट में कि इंडिया पाकिस्तान अपना मैटर यूनिलेटरली सॉल्व करेंगे, किसी थर्ड पार्टी को इंडल्ज करने की कोई जरूरत नहीं। तो ये चारों एग्रीमेंट है, कभी ये क्रोनोलॉजी में आ जाते हैं, कभी ये डायरेक्ट आ जाते हैं, तो please remember, very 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 important. So the next news is are over. तो आज की न्यूज़ ही बस इतनी थी, आज ज़्यादा न्यूज़ थी नहीं तो यार कैसे कवर करता। तो <clears throat> आज का क्वेश्चन आपके लिए क्या पूछा जाए, कुछ अच्छा क्वेश्चन बनाते हैं। आ, ध्यान ही नहीं आ रहा आप तो। <laughs> ठीक है, इंडियन लीग किसने बनाई थी? इंडियन लीग किसने बनाई थी और किस ईयर में बनाई थी? मैं आपको हिंट दे देता हूँ, बिफोर बिफोर 1857 बनी है। ये हिंट है, इंडियन लीग किसने बनाई थी, किस ईयर में बनाई थी, ये हिंट है, बिफोर 1857 बनी थी। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। आप लोग लाइक और शेयर तो बिल्कुल कर नहीं रहे। <laughs> कमेंट्स में मैं देखता हूँ मुश्किल से 100 लोग आंसर देते हैं, तो मतलब या तो आपकी तैयारी अच्छी नहीं चल रही है इसका मतलब, या आप मेरे से शर्मा रहे हैं, पता नहीं क्या बात है। तो कोई बात नहीं यार, बुरा लगता है ऐसा आप लोग करते हैं तो, क्योंकि अब तो वॉचिंग बढ़ रही है तो बच्चों को तो आंसर देना चाहिए, लेकिन ब-, जो बंदे रोज पहले से आंसर दे रहे हैं बस वही बच्चे आंसर दे रहे हैं, कोई नए बंदे मेरे को लग नहीं रहा आंसर दे रहे हैं। तो देखिए आंसर देंगे तो आपको वो चीज़ याद रहेगी। पहले मेरा मानना याद है, अगर आपने वो चीज़ कहीं लिख दी है, जैसे मेरे यहाँ कमेंट्स में आप लिख देते हैं या कहीं भी वो लिखते हैं, तो आपको वो चीज़ याद रहेगी, वरना वो आप चीज़ भूल जाएंगे। तो जितना हो सके आप कमेंट्स में लिखिए, और कोई भी दिक्कत हो आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं, स्टडी फंडा को फॉलो कर सकते हैं ऑन इंस्टाग्राम, और मेरे को फॉलो कर सकते हैं Shivam underscore Tyagi underscore S T. तो दोनों में से किसी को भी फॉलो करिए, आपका काम हो जाएगा। सो ऐसे ही लगे रहिए, मेहनत करिए और अपनी सेहत का बिल्कुल ख्याल रखिएगा, खूब मेहनत करिए। So take care, bye bye.